नमस्ते दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे YouTube चैनल study challenge पर। हम पढ़ रहे थे राजस्थान के साहित्य की प्रसिद्ध कृतियाँ, तो उसका part-1 अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, और आज हम उनको कंप्लीट करेंगे इस पार्ट में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और सबसे पहले बात करेंगे एकलिंग महात्म्य की। तो ये कान्हा व्यास द्वारा लिखित इस ग्रंथ से मेवाड़ शासकों की वंशावलियों का ज्ञान होता है। फिर बात करेंगे अमर काव्य वंशावली की, तो रणछोड़ भट्ट द्वारा लिखित इस ग्रंथ से मेवाड़ शासकों की उपलब्धियों व तत्कालीन धार्मिक और सामाजिक स्थिति की पर्याप्त जानकारी मिलती है। आगे बात करेंगे कर्मचंद वंशोत्कीर्तन काव्यम। तो जयसोम द्वारा रचित इस ग्रंथ में बीकानेर शासकों की उपलब्धियों के बारे में जानकारी मिलती है। और नेक्स्ट बात करेंगे राज रत्नाकर की, तो सदाशिव राय द्वारा लिखित इस ग्रंथ से मेवाड़ के महाराजा राज सिंह तक राजनीतिक इतिहास की जानकारी मिलती है। नेक्स्ट बात करेंगे राज विनोद की, तो भट्ट सदाशिव द्वारा लिखित इस ग्रंथ से बीकानेर राज्य की सामाजिक, आर्थिक और सैनिक स्थिति के बारे में जानकारी मिलती है। गुण रूपक की बात करें तो केशव दास द्वारा लिखित इस ग्रंथ से तत्कालीन विवाह समारोहों और वेशभूषाओं के बारे में जानकारी मिलती है। और राजविलास में मान कवि द्वारा लिखित इस ग्रंथ में मेवाड़ महाराजा राजसिंह की उपलब्धियों का वर्णन किया गया है। और इस ग्रंथ से उदयपुर नगर निर्माण व राजसमंद झील के निर्माण के बारे में जानकारी मिलती है। आगे बात करें रंगीलो मारवाड़ की, तो भरत व्यास द्वारा लिखित यह नाटक मारवाड़ की सुंदरता का चित्रण करता है। तो अब आगे बात करें तोड़ूराव की, तो विजयदान देथा द्वारा लिखित इस उपन्यास में लोक कथाओं का चित्रण किया गया है। और अगर बात करें टमरक टू की, तो राज निरंजन शर्मा द्वारा लिखित इस एकांकी में कई बाल उपयोगी रचनाएं हैं। नेक्स्ट बात करते हैं गुवार पाठों की, तो दीनदयाल कुंदन द्वारा लिखित इस उपन्यास में एक अभिजातीय व्यक्ति और एक भिखारिन के प्रणय प्रसंग का चित्रण है। और ओलखाण की बात करें तो शिवराज छंगाणी द्वारा लिखित इस ग्रंथ में 14 रेखा चित्रों का संग्रह किया गया है। और नेक्स्ट बात करेंगे पृथ्वीराज विजय की, तो जयानक द्वारा लिखित इस ग्रंथ में पृथ्वीराज चौहान के वंशक्रम और उनकी उपलब्धियों का वर्णन किया गया है और इसमें अजमेर के विकास और परिवेश की प्रामाणिक जानकारी भी मिलती है।
नेक्स्ट बात करते हैं पद्मावत की तो मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित पंद्रह ईस्वी के इस महाकाव्य में अलाउद्दीन खिलजी और मेवाड़ के शासक रावल रतन सिंह के मध्य हुए युद्ध का वर्णन है। तो ये थी राजस्थान के साहित्य की प्रमुख कृतियाँ और ये हमने आज इस वीडियो में कंप्लीट कर ली है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इसी तरह के स्टडी से रिलेटेड वीडियोस के लिए हमारे चैनल study challenge को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियोस पसंद आने पर लाइक करिए, पढ़ते रहिए, हमारे वीडियोस देखते रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।